साहस, सरोकार।
पीएम मोदी ने कर्नाटक में वैश्विक निवेशक सम्मेलन इन्वेस्ट कर्नाटक 2022 का उद्घाटन किया, वर्चुअल सभा को संबोधित किया। गुजरात सीएम भूपेंद्र पटेल ने मोरबी पीड़ितों को दी श्रद्धांजलि, प्रदेश भर में राजकीय शोक की घोषणा। झारखंड सीएम हेमंत सोरेन की बढ़ रही है मुश्किलें, 1000 करोड़ के अवैध खनन मामले में ईडी ने भेजा समन। दिल्ली एनसीआर में बढ़ रहा प्रदूषण, एंटी डस्ट अभियान के तहत कराया गया निरीक्षण, वर्क फ्रॉम होम के दिए निर्देश। सीएम योगी भ्रष्ट अधिकारियों पर कर रहे सख्त कार्रवाई, रामपुर में सीओ रहे विद्या किशोर का किया डिमोशन। नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त हो चुका है उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों का रुख करते हैं खबर की ओर। Sambhal के एचोडो कंबो में चल रहे कलिक महोत्सव में शिवपाल यादव शिरकत करने पहुंचे, जहां पर मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा कि आगे की राजनीति नेताजी यानी मुलायम सिंह यादव के दिखाए रास्ते पर करेंगे। पार्टी 2024 के लोकसभा चुनाव में पूरे दमखम के साथ मैदान में उतरेगी। इसके साथ ही शिवपाल यादव ने गुजरात के मोरबी में हुए हादसे पर अपनी राय देते हुए कहा कि ठीक है, पुल काफी पुराना था, लेकिन जिम्मेदारों पर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए।
होती है 100 वर्ष, और ये तो हो गया था 143 वर्ष पुराना। तो ये देखिए सरकार की जिम्मेदारी थी, सरकार में बैठे बड़े अधिकारियों की जिम्मेदारी थी, तो बड़े अधिकारियों के खिलाफ पहले कार्रवाई होना चाहिए और फिर जितने भी लोग उसमें सम्मिलित हैं लापरवाही में उनके खिलाफ, और जो भी उस विभाग का मंत्री है उसका तो तुरंत उसे।
बता दें कि कल के महोत्सव में पहुंचे प्रसपा प्रमुख शिवपाल यादव, जहां उन्होंने 2024 लोकसभा चुनाव की रणनीति बताई है। इसके बाद उन्होंने मोरबी हादसे पर बोला कि ये पुराना पुल था, इस पर इनके जिम्मेदारों पर सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर शिवपाल यादव ने अपनी रणनीति बताई। वो कल के महोत्सव में पहुंचे हुए हैं, जहां पर उन्होंने मोरबी हादसे पर सख्त कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं।
और इस खबर पे अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संवाददाता मुबारक हमारे साथ जुड़ेंगे। मुबारक, 2024 को लेकर शिवपाल यादव ने क्या कुछ अपनी रणनीति में बताया, क्या कुछ कहा उन्होंने?
आपको बता दूं, जनपद Sambhal में जो कलकुंभ महोत्सव में जो शिवपाल यादव आए थे, आने के बाद में जो उन्होंने सन 2024 की तैयारियों के लिए तैयारियां कर ली गई हैं और उन्होंने ये भी बताया है जो 24 में हम किसी के गठबंधन से सरकार भी बनाएंगे और बीजेपी पे काफी गंभीर आरोप लगाए हैं। इन्होंने कोई भी काम नहीं किया है और धर्म की राजनीति करी है।
मुबारक, ये बताइए कि उन्होंने जो मोरबी हादसे पे कहा कि ये पुल काफी पुराना था और जिम्मेदारों पर सख्त कार्रवाई करनी चाहिए, और क्या कुछ उन्होंने कहा इसको लेकर?
इसको लेकर जो उन्होंने बताया है, जो काम उस पुल के हादसे को लेकर बताया है, तो उसमें लापरवाही बताई है। लापरवाही के बाद में उसमें जांच की भी मांग की गई है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका मुबारक। Sambhal में जिलाधिकारी और SP ने यातायात माह का पुलिस लाइन शुभारंभ किया। इस कार्यक्रम में DM ने स्कूली बच्चों को संबोधित करते हुए यातायात नियमों के प्रति जागरूक किया। इसके बाद यातायात जागरूक रैली भी निकाली गई, जिसमें पुलिस लाइन से DM ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया।
जाएगा, जिसमें हर रोज़ हर दिन कुछ ना कुछ गतिविधियां विभिन्न विभागों की, ट्रैफिक डिपार्टमेंट की, पुलिस डिपार्टमेंट की, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की रहेंगी और उसी का आज शुरुआत किया गया है। यहाँ पर स्कूल के बच्चों को बुलाया गया, उनको आज इस पूरी प्रोसेस में इन्वॉल्व करते हुए, उन्हें जागरूक करते हुए और इस सुरक्षा माह का उन्हें एक प्रकार से जागरूकता का मैसेंजर बनाते हुए, एम्बेसडर बनाते हुए आज यहाँ से भेजा जा रहा है। वो लोग अब एक रैली निकालेंगे जिससे कि पूरे Sambhal जनपद के जो विभिन्न वर्ग के लोग हैं उनको वो जागरूक कर सकें कि किस प्रकार से हमें सड़क सुरक्षा के नियमों का पालन करना है।
कांग्रेसी नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम ने सपा सांसद डॉक्टर शफीकुर रहमान बर्क पर जोरदार हमला बोलते हुए कहा कि डॉक्टर बर्क के अंदर कभी कभी बाबर की आत्मा आ जाती है, उनमें बाबर की रूह नजर आती है। दरअसल हाल में ही सपा सांसद ने अपने बयान में कहा था कि अगर नोट पर लक्ष्मी गणेश की तस्वीर छप जाएगी तो वो केवल हिंदुओं को बढ़ावा देने वाला बन जाएगा, जिस पर प्रमोद कृष्णम ने पलटवार करते हुए कहा कि देश की करेंसी पर लक्ष्मी गणेश की तस्वीर लगनी चाहिए, क्योंकि देश का हर नागरिक चाहता है कि उसका घर पैसों से भर जाए, इसमें किसी को क्या आपत्ति हो सकती है।
चाहिए।
और मैं अरविंद केजरीवाल जी की इस मांग का समर्थन करता हूं। नरेंद्र मोदी जी को चाहिए कि नोट पर लक्ष्मी गणेश के साथ भगवान कल्कि का चित्र भी बनाएं और भारत माता का चित्र भी बनाएं। ये देश भारत है। अरविंद केजरीवाल की मांग बिल्कुल ठीक है, मैं उसका समर्थन करता हूं।
आचार्य जी, एक दूसरा सवाल यही कि गुजरात के क्या मुख्य गुनहगारों को बचाने की कोशिश हो रही है गुजरात में?
गुजरात के मुख्यमंत्री को जेल भेजना चाहिए। गुजरात की सरकार का गुनाह है ये। और जिस तरह से, जिस बेशर्मी के साथ प्रधानमंत्री जी वहाँ भाषण दे रहे हैं, हैट और टोप लगा लगा के सैकड़ों लोग मर गए, यही प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी जी। जब बंगाल का चुनाव हुआ था, बंगाल में हादसा हुआ था, तो इन्होंने ये कहा था कि जिस राज्य में ये हादसा हुआ इसका मतलब है भगवान नाराज हो गया है। बंगाल में जो सरकार है उससे भगवान नाराज है, तो ये हादसे हो रहे हैं।
शाहजहांपुर की दो बेटियों ने बिग बॉस 16 में जाकर जिले का नाम रोशन किया, जिसमें मुरीद खुद सलमान खान हुए। जिसके बाद सलमान खान ने सुंबुल और सानिया के पिता को बुलाया और उन्हें सम्मान देते हुए बातचीत की। वहीं पिता ने अपनी बेटी की सफलता से गदगद होकर खुशी जाहिर की। पिता तौकीर हसन ने अपने संघर्ष की बात पत्रकारों के साथ साझा की।
देखिए, बच्चों के लिए मेरा सोच था कि हर बेटी को सपने होते हैं, हर बेटी सपने देखती है, हर बेटी के पास उड़ने के लिए आसमान भी होता है, लेकिन पंख नहीं होते हैं। वो पंख कौन दे पाता है? उनको पेरेंट्स। तो मेरी कोशिश यही थी कि मेरी दो बेटियां हैं, तो मैं चाह रहा था कि उनके भी सारे सपने पूरे हों, वो बाकी लड़कियों की तरह परेशान ना हों। तो फिर मैंने यही सोचा कि उनके सपनों को उड़ान देने के लिए मुंबई से अच्छी कोई जगह नहीं है। तो 2015 में मुंबई चला गया, जाके हमने काफ़ी संघर्ष किया। शुरुआत के कई महीनों में ऐसी भी स्थिति आई कि हम लोग भूखे भी रहे, एक एक महीना हमारे घर में लाइट नहीं रही, लेकिन उसके बाद भी हम लोग हिम्मत नहीं हारे, लगे रहे, एक दूसरे का सपोर्ट करते रहे और फिर उसके बाद सारी स्थितियाँ अच्छी हो गई और आज दोनों बिटिया किस मुकाम पे हैं ये सब दुनिया देख रही है। सुम्बुल अभी तक करीब 11 सीरियल कर चुकी है, लेकिन एज एन लीड उसने इमली किया है, बाकी में वो सपोर्टिंग आर्टिस्ट थी।
ऐसे कुछ उम्मीद वाला तो नहीं था, हमने कुछ प्लान ही नहीं किया था जाने के टाइम पे, बस ऐसा था कि जाएंगे, जो भी होगा देखा जाएगा। हम गए, मुंबई आए और माशाअल्लाह हमारा क्या कहते हैं काम अच्छा हुआ। एंड मैंने स्टार्ट किया था बालिका वधू से, फिर उसके बाद मैंने जोधा अकबर किया, फिर सुमित संभालेगा किया था मैंने, फिर वारिस में मैंने मेन लीड किया था, उसमें मैंने लड़के का रोल किया था, मैंने पूरे बाल काट लिए थे अपने। और फिर उसके बाद मैंने देवांशी किया, और फिर अभी करेंटली मैंने ये बाला की आयुष्मान खुराना के साथ। तो ऐसा कुछ एक्सपेक्टेड तो नहीं था कि इतना सारा काम मिलेगा, बट मिल गया।
ऐसे 7-8 सीरियल्स हो गए होंगे मेरे और अभी और करूँगी इंशाअल्लाह बहुत जल्द।
किस तरीके का एक्सपीरियंस रहा काम करने का और क्या उम्मीद?
एक्सपीरियंस तो बहुत अच्छे थे, जैसे कि अब मैंने जो भी सीरियल किए हैं उन टाइम में मैं बहुत छोटी थी। जैसे कि मैंने बालिका वधू या जोधा अकबर में भी सारे बड़े-बड़े एक्टर्स के साथ काम किया। उस टाइम पे मैं बहुत छोटी थी, मुझे कुछ समझ नहीं आता था, बट मुझे बहुत एक्सपीरियंस मिला।
मैंने आपको सुबह भी कल भी बोला था कि बेटियों को लेकर तो मेरे पास कोई टारगेट नहीं है कि इसकी तरह बनना है, क्योंकि वो सीधा है ना, वो दुष्यंत कुमार जी की लाइन है कि इस पद का उद्देश्य नहीं है श्रांत भवन में टिक रहना, किंतु पहुंचना उस मंजिल तक जिसके आगे राह ना हो। तो मैं चाहता हूँ मेरी बेटियां वहां पहुंचे जहां पे सारी चीजें खत्म हो जाए, किसके आगे अब कुछ नहीं। और रही बात राजपाल यादव की, तो नो डाउट बहुत अच्छे कलाकार हैं और आज भी काम कर रहे हैं काफ़ी, लेकिन मैंने देखा कि शाहजहांपुर के जो बहुत से लड़के लड़कियां हैं वहाँ पे, अभी मुंबई में हैं, लेकिन वो प्रॉपर तैयारी से नहीं है। कई लोगों को तो मैं जानता हूँ, मिला भी हूँ कई लोगों से, कई लोग मेरे पास बोले भी हेल्प के लिए और मैं हेल्प करने को तैयार रहता हूँ।
बुलंदशहर में स्याना से ऊंचा गांव जाने वाली सड़क का निर्माण करीब एक साल पहले हुआ था, लेकिन भ्रष्टाचार की वजह से खराब होने लगी, जिसकी शिकायत लोक निर्माण मंत्री से की गई, जिसके बाद जिम्मेदार अधिकारियों में अफरा तफरी मच गई। वहीं लखनऊ से आई लोक निर्माण विभाग की टीम ने मौके पर पहुंचकर सड़क निर्माण में लगी सामग्री का सैंपल लिया। जांच के दौरान टीम को करोड़ों की लागत से बनी सड़क जगह जगह बैठी मिली।
धांधली हुई है काफ़ी, जगह जगह रोड में गड्ढे और आए दिन एक्सीडेंट उस रोड की वजह से, और रॉन्ग साइड चलता है आदमी, उसकी वजह से आए दिन एक्सीडेंट होते हैं।
हुँ, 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 हुँ,
काफ़ी मृत्यु हो चुकी है इसमें और इसमें जो इनकी धांधलीबाजी रही है और उसकी हमने शासन से शिकायत की है, तो ये लोग लखनऊ से ये टीम आई है, इसकी जांच कर रही है।
हुँ, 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 हुँ। तो टीम टीम में कौन-कौन लोग हैं?
ये राजीव कुमार हैं और चीफ साहब हैं।
हुँ।
उत्तर प्रदेश की आर्थिक नगरी कानपुर के चर्चित बिकरू कांड में एक बार फिर नया मोड़ आया है। ईडी ने बड़ी कार्रवाई करते हुए विकास दुबे की गैंग से जुड़ी 28 संपत्तियों को जब्त कर लिया। इनकी कीमत 10 करोड़ 12 लाख रुपए बताई जा रही है। कानपुर और लखनऊ में जब्त की गई ये प्रॉपर्टी विकास दुबे और जयकांत वाजपेयी की है। ईडी ने अपने केस में विकास दुबे, खजांची जयकांत वाजपेयी समेत अन्य आरोपियों को बनाया है। वहीं पुलिस जांच में विकास व जयकांत वाजपेयी के बीच लाखों के लेन देन के प्रमाण भी मिले हैं। Sambhal में जिलाधिकारी मनीष बंसल विकास खंड बहजोई के ग्राम मिर्जापुर व कनेटा में औचक निरीक्षण करने पहुंचे। इस दौरान राशन की दुकानों पर राशन वितरण की जमीनी हकीकत को जाना। निरीक्षण के दौरान जिलाधिकारी ने स्टॉक का सत्यापन किया, जो सही पाया गया, जिसमें राशन विक्रेता की दुकान पर लगी सूची स्पष्ट नहीं पाई। इसके साथ ही जिलाधिकारी ने राशन की दुकानों पर साफ सफाई की व्यवस्था के साथ कार्ड धारकों को बैठने के लिए पर्याप्त व्यवस्था के बारे में जानकारी ली।
बुलंदशहर के गुलावटी थाना क्षेत्र में दहेज लोभियों ने एक नवविवाहिता पर केरोसिन डालकर जिंदा जलाने का प्रयास किया। इसके साथ ही आरोपियों ने विवाहिता को चलती कार से भी फेंक दिया। आनन फानन में परिजनों ने पीड़िता को घायल अवस्था में अस्पताल में भर्ती कराया, जहां पर पीड़िता की हालत को नाजुक देखते हुए डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल रेफर किया गया, जिसके साथ ही पीड़िता की तरफ से पति समेत 3 लोगों पर मुकदमा दर्ज कराया गया है।
मेरा नाम है, मेरे पति ने मारपीट की, शराब पी आते थे, मैं मना करती थी घर में, और मैंने शोर मचाया तो आस पड़ोस वालों ने मारा, नंदोई नहीं मारा, सास नहीं मारा।
अरे ये भी बता रहे हैं तुम्हें मारने की कोशिश करी थी, तेल भी छिड़का, क्या सच्चाई है?
हाँ, तेल मेरे नंदोई ने ला के दिया और मेरे आदमी ने माचिस की तिल्ली लगाने की कोशिश की मेरे साथ।
कब की घटना है ये?
ये परसों की है, जुमे वाले चोट भी है ये कोनी में, टांग में, सिर में,
चोट भी आई है कहीं तुम्हारे? कहाँ आई है? अच्छा।
पैरों में डंडे बजाए।
बुलंदशहर में कस्बा औरंगाबाद के मेन बाजार में ज्वेलर्स की दुकान में चोरों ने घुसकर लूटपाट की। जानकारी के मुताबिक चोरों ने दुकान की छत तोड़कर चोरी की घटना को अंजाम दिया। वहीं सूचना पाकर पहुंची पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल करते हुए चोरों की तलाश कर रही है। कासगंज पुलिस को मिली बड़ी सफलता। पुलिस ने 50,000 का अंतरजनपदीय इनामिया बदमाश को पुलिस के मुठभेड़ के दौरान गिरफ्तार किया। फायरिंग में बदमाश के पैर में गोली लग गई और इसका दूसरा साथी मौका उठाकर वहां से फरार हो गया। मुठभेड़ में गिरफ्तार के बदमाश पर जनपद कासगंज समेत 5 जनपदों में कुल 36 मुकदमे दर्ज है। तो वहीं इसके कब्जे से एक तमंचा, कारतूस और एक चोरी की मोटरसाइकिल बरामद की गई और घायल बदमाश को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया और आगे की जांच में पुलिस जुट गई है।
एसओजी टीम और थाना सहावर की टीम खास मुखबिर की सूचना पर जब यहाँ अमापुर रोड सहावर में जब चेकिंग कर रहे थे तो एक बाइक संदिग्ध अवस्था में आ रही थी। जब इन्होंने रोकने की कोशिश किया तो बाइक पे जो है वो फायरिंग करना शुरू किया। तो जब रिटालिएशन में एक व्यक्ति को गोली लगी है पैर पर और वो गिर गया और अंधेरे का फ़ायदा उठाते दूसरा व्यक्ति भाग गया है। तो जो एक व्यक्ति जो अभी घायल हुआ है उनका नाम है इरफान पुत्र।
चंदौली में चकिया नगर क्षेत्र में कपड़े की दुकान में शॉर्ट सर्किट होने की वजह से भीषण आग लग गई। आग लगने की वजह से दुकान में रखा सामान जलकर खाक हो गया। वहीं पर सूचना पर पहुंचे दुकानदार सहित फायर ब्रिगेड की टीम ने करीब 2 घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया।
ये घटना सुबह 6 बजे करीब लगभग, जैसे पता चला दुकान में आग लगी हुई है, जैसे मुझे पता चला आग लगी हुई है, वैसे मैं भागा दौड़ा आया, सोया हुआ था, वैसे उठ के भागा, कपड़ा पहन के जैसे तुरंत भागा, तुरंत देखा आया लहू लुहान पूरा आग से लपट पूरे दुकान में, मेरे दुकान में पूरा आग लगी हुई थी, पूरा धुआं धुआं पूरा, कितनी कई लाखों का नुकसान हुआ है, पूरा साड़ी जल गया है, लहंगा जल गया है, सोफा जल गया है, कई लाखों का नुकसान हुआ है मेरा।
ये हुई कि मैं घर पे सोया था, मुझे फ़ोन आया कि आपकी दुकान में आग लग गया है और मैं बहुत ही जल्दबाजी में घर से चाबी, हैंडल, दुकान का शटर का चाबी और हैंडल दोनों उठाकर भागा और ऊपर आके देखा तो ऊपर पूरा एकदम आग जल रहा था बहुत तेज़ी से। और फिर उसके बाद तकरीबन 1.5 से 2 करोड़ रुपया हमारा नुकसान हो गया है। पूरा ऊपर का वीडियो बना हुआ है, पूरा एकदम बहुत बुरी तरीके से मेरा क्षतिग्रस्त हो गया है।
मौके पर फायर ब्रिगेड की टीम पहुंची थी।
और मौके पे फायर ब्रिगेड की टीम पहुंची, मैंने फ़ोन भी करवाया, थाने में भी गया फ़ोन।
गोंडा में थाना कोतवाली करनैलगंज क्षेत्र के भंभुआ पुलिस चौकी क्षेत्र के कैथौली गांव में हुई घटना के मामले में एक राजनीतिक दल के अधिवक्ता सभा के पदाधिकारी समेत 5 लोगों को गिरफ्तार किया गया। जानकारी के मुताबिक इन लोगों के द्वारा सिविल कोर्ट के स्टे ऑर्डर के बावजूद जमीन पर कब्जा करने की कोशिश की जा रही थी और जब पुलिस रोकने गई तो आरोपियों द्वारा पुलिस टीम पर पथराव कर दिया गया। इसके साथ ही घर में आग लगा दी गई। इस मामले पर 3 पुलिसकर्मियों को मामूली चोटें आने की भी बात सामने आ रही है। अभी तक मामले में 2 FIR दर्ज कराई गई और मौके पर भारी पुलिस बल तैनात है।
ग्राम कैथौली, थाना कर्नलगंज, जनपद गोंडा। ये आज 1 नवंबर की शाम के समय एक श्रीमती फुलमती नाम की महिला ने पुलिस को सूचना दी कि उनका एक ज़मीन का विवाद चल रहा है। उस ज़मीन के विवाद में माननीय न्यायालय से स्टे भी है, इसके बावजूद निर्माण किया जा रहा है। इस सूचना पर पुलिस मौके पर आई तो मौके पर जो मुन्ना लाल यादव का पक्ष है वो लोग निर्माण कर रहे थे, पुलिस के द्वारा रोका गया और जब वो दूसरा वादी पक्ष भी आया तो उनके साथ मारपीट की गई। पुलिस ने वादी पक्ष को बचाया और इसके बाद जब पुलिस के हस्तक्षेप करने के बाद पेशबंदी में वो घर में आग लगाने लगे तो पुलिस ने उनको समझा बुझा करके और हल्का बल प्रयोग करके वो आग को बुझाया और उनको सभी को जो भी परेशान कर रहे थे और शांति व्यवस्था की समस्या उत्पन्न कर रहे थे उनको गिरफ्तार किया गया है।
फिलहाल के लिए उत्तर प्रदेश की खबरों में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
आप।